ओम शांति। कल्याणकारी बाप संगम युग पर हम आत्माओं का कल्याण करने के लिए हमें शिक्षा देते हैं कि बाप की याद से हमें सतोप्रधान बनना है, अपने अंदर के सभी अवगुणों को निकालना है। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 17 अक्टूबर 2024 के मधुर महावाक्यों को। बाप अपने बच्चों पर कौन सी मेहर करते हैं? बच्चों के कल्याण के लिए डायरेक्शन देते। बाप का पहला डायरेक्शन क्या है? देही अभिमानी बनो। चक्र लगाते समय क्या करना है? याद की रेस। आपस में बैठकर क्या सेमिनार करना है? कितना समय बाप को याद किया? ब्राह्मणों की माला क्यों नहीं बन सकती? क्योंकि माया का वार होने से अहंकार आ जाता। बाप को किस बात का ख्याल रहता है? बच्चे कहीं कोई गफलत न करें। बाप के लिए क्या गायन है? मारो चाहे प्यार करो, हम तेरा दरवाज़ा नहीं छोड़ेंगे। किस बात को अच्छी रीति सिद्ध करना है? गीता का भगवान शिव है, श्री कृष्ण नहीं। किसी की छोटी बड़ी बातें सुनते किस चीज़ पर अटेंशन देना है? अपने को जिम्मेवार समझते, बातों को देखते सुनते कल्याण करो, फुल स्टॉप लगाना। सच्चे सेवाधारी कौन है? अपने संतुष्ट खुशनुमा जीवन से हर कदम में सेवा करने वाले। अपने आप से कौन से प्रश्न पूछने हैं? क्या पुरुषार्थ कर रहे हैं? कहाँ तक सतोप्रधान बने हैं? कहाँ तक बाप को याद करते हैं? याद के समय बुद्धि कहाँ जाती है? कुछ बातों के लिए बाबा ने बताया ऐसा नहीं है। हठ योग से पाप नहीं कटते, बाबा आशीर्वाद नहीं करते, ब्राह्मणों की माला नहीं बन सकती, भोग आदि लगाना। कुछ बातों के लिए बाबा ने बताया ऐसा नहीं है। हठ योग से पाप नहीं कटते, बाबा आशीर्वाद नहीं करते, ब्राह्मणों की माला नहीं बन सकती, भोग आदि लगाना न ज्ञान है न योग, भक्ति मार्ग की रस्म ज्ञान मार्ग में नहीं हो सकती, भोग लगाने के लिए साक्षात्कार की दरकार नहीं है। बाप हमें क्या समझाते हैं? याद की यात्रा से बेड़ा पार होना है, वह विनाशी धन खाक हो जाना है, रुस्तम से माया रुस्तम होकर लड़ती है। याद की यात्रा में गरीब बांधेलियाँ ज़्यादा रहती हैं, उस धन की भेंट में यह अविनाशी धन बहुत ऊंचा है।
क्या होने से क्या होता है? बाहर जाने से नशा ख़त्म हो जाता, नशा ख़त्म होने से टाइम वेस्ट करते, बाप के सम्मुख आने से नशा चढ़ता, तमो प्रधान होने से ताकत कम हो जाती, स्वचिंतन करने से परदंशन से मुक्त हो जाते, ज्ञान तलवार में योग का जोहर ना भरने से तलवार काम की नहीं रहती। हमें क्या बनना है? जिन, सतो प्रधान, बहुत बहुत निरहंकारी, बहुत मीठा, सच्चा स्टूडेंट। क्या नहीं करना है? आराम पसंद नहीं बनना, देह अहंकार में नहीं आना, साक्षात्कार की आश नहीं रखना, किसी भी मनुष्य को याद नहीं करना, धंधा दोरी के पीछे अपना समय नहीं गंवाना। हमें किन बातों की धारणा करनी है? अपना भविष्य बनाना, याद की यात्रा में तीखा जाना, सारा दिन संगम पर खड़े रहना, स्वीट बाप और स्वर्ग को याद करना, देही अभिमानी रहने की मेहनत करना, अपनी मदद कर अपना कल्याण करना, याद की यात्रा व पढ़ाई के लिए टाइम निकालना। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। बाप ने हम आत्माओं को शिक्षाओं से भरपूर किया है। अब हमारा कर्तव्य है उन शिक्षाओं को अपने जीवन में धारण कर अपना कल्याण करना, जिसके लिए हमें अटेंशन देना है कि हम कहीं पर भी अपना टाइम वेस्ट ना करें, पढ़ाई और याद पर विशेष जोर दें। ओम शांति।